दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एलआईसी के एक सबसे सस्ते लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी के बारे में। और इस पॉलिसी का खास बात यह है कि यहाँ पे आप जो भी प्रीमियम पे करेंगे उस प्रीमियम के ऊपर आपको कोई भी जीएसटी वगैरह नहीं पे करना पड़ेगा। जनरल तौर पे अगर आप किसी भी कंपनी से कोई भी इंश्योरेंस पॉलिसी परचेस करते हैं तो उस पॉलिसी के ऊपर आप जो भी प्रीमियम पे करते हैं तो यहाँ पे आपको उस प्रीमियम के ऊपर जीएसटी भी पे करना पड़ता है। लेकिन इस पॉलिसी के अंदर आप जो प्रीमियम पे करेंगे उसके ऊपर आपको जीएसटी वगैरह नहीं पे करना पड़ेगा। इसके अलावा इस पॉलिसी को परचेस करने के लिए आपको कोई भी मेडिकल टेस्ट वगैरह देने की भी जरूरत नहीं है, यानी कि कोई भी मेडिकल रिपोर्ट की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे आज हम जिस एलआईसी पॉलिसी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है LIC micro bachat और उसका प्लान नंबर है 951। तो आज के इस वीडियो में हम एलआईसी के micro bachat के basic eligibility and other conditions के बारे में डिस्कस करेंगे। इसके अलावा हम ये भी समझेंगे कि इस पॉलिसी के अंदर आपको क्या-क्या बेनिफिट मिल सकता है और हम ये भी डिस्कस करेंगे कि इस पॉलिसी के अंदर अगर आप पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो आप कितना पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो यहाँ पे आपका कितना पैसा बनेगा आपके एज के हिसाब से। और यहाँ पे एट द एंड हम एक बोनस पॉइंट को भी डिस्कस करेंगे जहाँ पे गवर्नमेंट का एक पॉलिसी है जहाँ पे आप सिर्फ रोज का एक रुपया पे करेंगे तो यहाँ पे आपको 2 लाख रुपए का पॉलिसी मिलता है। तो वो क्या पॉलिसी है उसको भी हम लास्ट में एक मिनट के अंदर डिस्कस कर लेंगे। तो आज की जो ये वीडियो है वो काफी इंटरेस्टिंग, काफी नॉलेजेबल है। आपसे रिक्वेस्ट यह है दोस्तों कि वीडियो पूरा एंड तक देखना ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट पॉइंट मिस ना हो जाए। तो यहाँ पे हम सबसे पहला एलआईसी का जो micro bachat plan है इसके eligibility conditions and other restrictions के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला अगर मैं मिनिमम बेसिक सम एश्योर्ड की बात कर लूँ तो वो है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़, यानी कि यहाँ पे आपको कम से कम पचास हज़ार रुपये का तो पॉलिसी परचेस करना ही पड़ेगा। फिर यहाँ पे अगर मैं मैक्सिमम बेसिक सम एश्योर्ड की बात कर लूँ तो वो है टू लाख रुपीज़, यानी कि यहाँ पे आप मैक्सिमम दो लाख रुपए तक का ही पॉलिसी परचेस कर सकते हैं। फिर यहाँ पे अगर मैं मिनिमम एंट्री एज की बात कर लूँ तो वो है एटीन ईयर, यानी कि इस पॉलिसी को परचेस करने के लिए आपका अठारह साल कंप्लीट होना चाहिए। फिर यहाँ पे अगर मैं मैक्सिमम एंट्री एज की बात कर लूँ तो वो है फिफ्टी फाइव ईयर, यानी कि अगर आपका एज फिफ्टी फाइव ईयर से ज़्यादा है तब आप इस पॉलिसी को परचेस नहीं कर सकते। फिर यहाँ पे अगर मैं policy term की बात कर लूँ तो वो है टेन टू फिफ्टीन ईयर, यानी कि यहाँ पे आप दस साल से लेके पंद्रह साल के बीच में पॉलिसी परचेस कर सकते हैं। फिर यहाँ पे अगर मैं प्रीमियम पेमेंट टर्म की बात कर लूँ तो वो है सेम एज policy term, यानी कि आप जितने समय का पॉलिसी परचेस करेंगे आपको उतने समय तक प्रीमियम भी पे करना पड़ेगा। तो फॉर एग्जाम्पल अगर आपने बारह साल का पॉलिसी परचेस किया है तो यहाँ पे आपको बारह साल तक प्रीमियम पे करना पड़ेगा। फिर यहाँ पे अगर मैं मैक्सिमम मैच्योरिटी एज की बात कर लूँ तो वो है सेवेंटी ईयर, यानी कि आप अपने एज के सत्तर साल के ऊपर इस पॉलिसी को कंटिन्यू नहीं कर सकते। तो फॉर एग्जाम्पल अगर किसी पर्सन का एज है फिफ्टी फाइव ईयर, यानी यहाँ पे अगर वो पंद्रह साल का पॉलिसी लेते हैं तो यहाँ पे जब उनका सत्तर साल हो जाएगा तब इनका पॉलिसी जो है वो मैच्योर भी हो जाएगा एंड इनका जो एज है वो सेवेंटी ईयर हो जाएगा। एंड यहाँ पे आप अपने एज के सेवेंटी ईयर से ज़्यादा इस पॉलिसी को कंटिन्यू नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे अभी एक एग्जाम्पल भी दिया हुआ है, उसके हेल्प से हम सिंपली ये समझेंगे कि अगर आप एलआईसी का micro bachat plan परचेस करते हैं तो यहाँ पे आप कितने का प्लान परचेस करेंगे तो आपको उसके लिए कितना प्रीमियम पे करना पड़ेगा और यहाँ पे आपका कितना पैसा बन सकता है। तो फॉर एग्जाम्पल अगर आप एलआईसी का micro bachat पचास हज़ार रुपये वाला प्लान परचेस करते हैं और यहाँ पे अगर आपका एज थर्टी फाइव ईयर है और अगर आप यह पॉलिसी दस साल के लिए परचेस करते हैं तो अगर आप ईयरली प्रीमियम पे करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको हर साल four thousand two hundred and nine rupees का प्रीमियम पे करना पड़ेगा। और वहीं अगर आप मंथली प्रीमियम पे करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको हर महीने का थ्री सिक्सटी नाइन रुपीज़ का प्रीमियम पे करना पड़ेगा। यहाँ पे एम का मतलब मंथली है और यहाँ पे दस साल पूरा होने के बाद में आपका जो पॉलिसी है वो मैच्योर हो जाएगा। तो मैच्योरिटी के डेट के ऊपर आपको फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आप चेकआउट भी कर सकते हैं कि आपने दस साल के अंदर टोटल कितना प्रीमियम पे किया है एंड उसके सामने में आपको यहाँ पे कितना पैसा मिल रहा है। उसके अलावा यहाँ पे अगर आप एक लाख का पॉलिसी परचेस करते हैं एंड अगर आपका एज चालीस साल है और यहाँ पे अगर आप पंद्रह साल के लिए पॉलिसी परचेस करते हैं तो अगर आप ईयरली प्रीमियम पे करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको हर साल five thousand one hundred and ninety four rupees का प्रीमियम पे करना पड़ेगा। और वहीं अगर आप मंथली प्रीमियम पे करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको हर महीने का फोर फिफ्टी फाइव रुपीज़ का प्रीमियम पे करना पड़ेगा। और यहाँ पे पंद्रह साल पूरा होने के बाद में आपका जो पॉलिसी है वो मैच्योर हो जाएगा और यहाँ पे आपको total one lakh fifteen thousand rupees मिल जाएंगे। तो यहाँ पे भी आप चेकआउट कर सकते हैं कि आपने पूरे पंद्रह साल में कितना पैसा पे किया है एज अ प्रीमियम एंड उसके सामने में आपको यहाँ पे टोटल कितना पैसा मिल रहा है। लेकिन यहाँ पे अगर आपका डेथ बाई चांस हो जाता है पंद्रह साल के पहले तो उस केसेस में क्या होगा, यानी कि आपने एक लाख रुपए का पॉलिसी परचेस किया पंद्रह साल के लिए, लेकिन यहाँ पे अगर आपका डेथ बाई चांस पंद्रह साल के पहले हो जाता है तो उस केसेस में क्या होगा, तो यहाँ पे आपने जितने का पॉलिसी परचेस किया हुआ है यानी कि आपका जो भी बेसिक सम एश्योर्ड है वो तो आपके फैमिली मेंबर को मिलेगा ही मिलेगा, यानी कि एक लाख रुपया तो आपके फैमिली मेंबर को मिलेगा ही मिलेगा। प्लस यहाँ पे अगर आप अपने पॉलिसी को पाँच साल से ज़्यादा कंटिन्यू करते हैं तो एक और बेनिफिट मिलता है जिसका नाम है लॉयल्टी एडिशन। तो यहाँ पे अगर आपने पॉलिसी को पंद्रह साल के लिए परचेस किया हुआ है यानी यहाँ पे अगर बाई चांस आपका डेथ दस साल के बाद में हो जाता है तो अगर आपने एक लाख का पॉलिसी परचेस किया है तो एक लाख तो आपके फैमिली मेंबर को मिलेगा ही मिलेगा, प्लस यहाँ पे आपके फैमिली मेंबर को लॉयल्टी एडिशन का भी कुछ पैसा दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पे अगर आपका डेथ हो जाता है पॉलिसी लेने के पाँच साल के अंदर ही तो उस केसेस में जो भी आपका सम एश्योर्ड है उतना ही पैसा आपके फैमिली मेंबर को मिलेगा। यहाँ पे कोई भी लॉयल्टी एडिशन का बेनिफिट नहीं मिलेगा। लॉयल्टी एडिशन का बेनिफिट कब मिलेगा, जब आप अपने पॉलिसी को कम से कम पाँच साल तक कंटिन्यू करेंगे तभी लॉयल्टी एडिशन का बेनिफिट दिया जाएगा। उसके अलावा यहाँ पे मैं आपको एक और एग्जांपल समझा दूं तो फॉर एग्जांपल अगर आप दो लाख रुपए का पॉलिसी परचेस करते हैं और यहाँ पे अगर आपका एज है चालीस साल और यहाँ पे अगर आप पॉलिसी को पंद्रह साल के लिए परचेस करते हैं तो यहाँ पे अगर आप ईयरली प्रीमियम पे करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको हर साल का nine thousand nine eighty eight rupees के अराउंड का प्रीमियम पे करना पड़ेगा। और वहीं अगर आप मंथली प्रीमियम पे करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको eight seventy seven rupees per month premium pay करना पड़ेगा। उसके अलावा यहाँ पे पंद्रह साल पूरा होने के बाद में आपका जो पॉलिसी है वो मैच्योर हो जाएगा एंड मैच्योरिटी के डेट के ऊपर आपको यहाँ पे total two lakh thirty thousand rupees मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हैं कि आपने पूरे पंद्रह साल में कितना प्रीमियम पे किया है और उसके सामने में आपका यहाँ पे कितना पैसा बन रहा है। और यहाँ पे आप अगर आपका डेथ हो जाता है बाई चांस तो यहाँ पे आपको दो लाख रुपया तो मिलेगा ही मिलेगा, प्लस यहाँ पे अगर आपका लॉयल्टी एडिशन बनता है तो वो भी आपको फैमिली मेंबर, आपके फैमिली मेंबर को मिल सकता है बेसिक सम एश्योर्ड के साथ में। तो इस तरीके से मैंने अलग अलग सम एश्योर्ड लिया हुआ हूँ, आपको आप वीडियो को सिंपली पॉज करके चेकआउट कर सकते हैं कि आप कितने का पॉलिसी परचेस करेंगे तो आपके एज के हिसाब से यहाँ पे आपको कितना प्रीमियम पे करना पड़ सकता है और यहाँ पे मैच्योरिटी के डेट के ऊपर आपको कितना पैसा मिल सकता है। इसके अलावा यहाँ पे दोस्तों इस पॉलिसी के और भी कुछ बेसिक बेसिक से फीचर्स है जिसको मैंने इस वीडियो के अंदर डिस्कस नहीं किया ताकि वीडियो लंबा ना हो जाए। तो अगर आप इसके बेसिक फीचर के बारे में भी जानना चाहते हैं तो यहाँ पे सिंपली आपको आपका मोबाइल ओपन करना है और वहाँ पे आपके मोबाइल के अंदर जो गूगल ब्राउज़र है या तो जो भी क्रोम का ब्राउज़र है उसको ओपन कर लेना है। मैं सिंपली यहाँ पे क्रोम के ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे आपको एक वेबसाइट का नाम सर्च करना है जिसका नाम है finance fun dot in and मैं यहाँ पे आपको स्पेलिंग भी बता देता हूँ, F I N A N C E F U N and यहाँ पे आप डॉट इन भी डाल सकते हैं या तो डायरेक्टली फाइनेंस फंड भी डालेंगे तो यहाँ पे आपको इस तरीके से सर्च करना है एंड यहाँ पे ये जो वेबसाइट है ये आ जाएगा India's number one finance blog and इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो इस तरीके का ये वेबसाइट है एंड यहाँ पे एलआईसी का माइक्रो बजट जो प्लान है वो इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है। या तो अगर आप इस वीडियो को लेट देख रहे हैं, कुछ समय के बाद में देख रहे हैं, तो यहाँ पे आप डायरेक्टली सर्च भी कर सकते हैं L I C M I C R O micro B A C H A T bachat भी सर्च करेंगे इस तरीके से तो भी ये जो प्लान है ये ओपन हो जाएगा। एंड यहाँ पे इस प्लान के ऊपर आप क्लिक कर सकते हैं एंड यहाँ से आप चाहे तो इस प्लान को बिल्कुल सिंपल तरीके से हिंदी में पढ़ सकते हैं। यहाँ पे सारा जो फीचर्स है इसके दिया हुआ है। फॉर एग्जांपल हमने यहाँ पे एलिजिबिलिटी के बारे में डिस्कस कर लिया था, इसके अलावा इसका क्या बेनिफिट होगा तो मैच्योरिटी बेनिफिट को डिस्कस किया, मृत्यु बेनिफिट यानी कि डेथ बेनिफिट को भी हमने डिस्कस किया। इसके अलावा या, इसके अलावा यहाँ पे आपको राइडर का बेनिफिट मिलता है जो हमने डिस्कस नहीं किया। फिर यहाँ पे आपको Loan का बेनिफिट मिलता है वो भी आप पढ़ सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको टैक्स का भी बेनिफिट मिलता है। फिर यहाँ पे आपको आप अपने पॉलिसी को सरेंडर भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे आपको जो इन्फॉर्मेशन जो मैं वीडियो में बताता हूँ वो काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होता है। उसके अलावा जो एलआईसी का हर एक पॉलिसी में सेम चीज़ें होते हैं उसके बारे में मैं डिस्कस नहीं करता हूँ कि वो सारे पॉलिसी में सेम ही होता है। तो वो चीज़ आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। Simply finance fund dot in website पर जाके आप ये सारी चीज़ों को ईजिली पढ़ सकते हैं एंड बिल्कुल सिंपल तरीके से हिंदी लैंग्वेज में दिया हुआ है तो आप बिल्कुल आसानी से पढ़ के समझ सकते हैं। यहाँ पे अब एट द एंड हम ये भी डिस्कस कर लेते हैं कि वो गवर्नमेंट का कौन सा पॉलिसी है जहां पे आपको डेली एक रुपए के प्रीमियम के ऊपर दो लाख का लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी दिया जाता है। तो उस पॉलिसी का नाम है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना। एंड यहाँ पे आपसे साल का सिर्फ तीन सौ तीस रुपये का प्रीमियम लिया जाता है, यानी कि डेली का आप एक रुपये कह सकते हैं, एक रुपये से भी एक्चुअली में कम होता है, लेकिन आप कह सकते हैं डेली के एक रुपये के प्रीमियम के ऊपर आपको दो लाख का लाइफ कवर दिया जाता है। अगर आपको नहीं पता है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना क्या होता है तो मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया हुआ है, जिसका आपको ऊपर आई बटन में या तो नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा, तो वहां से भी आप देख सकते हैं कि ये प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना क्या होता है। तो यही थी दोस्तों पूरी की पूरी वीडियो। उम्मीद करता हूं आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन जरूर मिला होगा। तो अगर आपको इस वीडियो से वैल्यू मिला है तो वीडियो को जरूर लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड रिलेटिव में जरूर शेयर करना जिनको इस वीडियो की जरूरत है उनके साथ में। और यहाँ पे अगर आपका कोई डाउट है या तो आप मुझे कोई टॉपिक सजेस्ट करना चाहते हैं तो भी नीचे कमेंट करके जरूर बताना। जय हिंद दोस्तों।